Hello friends, most welcome to Review Allround and wish you a very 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 happy new year. And friends, इस new year में हम करने वाले हैं फाइव resolutions जो I am sure कि हमारे साथ साथ आपकी लाइफ को भी एक डायरेक्शन देंगे और इस new year में आपको प्लीजेंट लाइफ स्पेंड करने में भी हेल्प करेंगे। एंड इन फाइव resolutions की बात हम करेंगे डिसेंडिंग ऑर्डर में, तो इनमें नंबर फाइव पर है सोशल मीडिया। देखिए सोशल मीडिया को मैं अवॉइड तो नहीं कर सकते क्योंकि आज की डेट में इसके फ़ायदे भी बहुत हैं, लेकिन इसके एक्सेस यूज़ की जो हमारी टेंडेंसी बन चुकी है उसे थोड़ा कंट्रोल करना होगा, क्योंकि इसे यूज़ करते करते होता क्या है कि जो हमारा मेन वर्क है वो इफेक्ट होने लगता है, फिर चाहे वो हमारी स्टडी हो या और कोई ज़रूरी वर्क। तो इस new year में याद रखें कि सोशल मीडिया हमारे लिए बना हुआ है, ना कि हम इसके लिए बने हुए हैं। एंड इसके बाद नंबर फोर पर है इग्नोरेंस। देखिए सुनने में थोड़ा अजीब लग रहा होगा कि इग्नोरेंस क्या है। देखिए क्या है कि जब ज़िंदगी की गाड़ी चलती है तो कई लोग ऐसे मिलते हैं जिनसे हमें पॉजिटिव वाइब्रेशंस मिलती हैं, लेकिन साथ ही कई ऐसे लोगों से भी हमारा सामना होता है जिनसे हमें नेगेटिव वाइब्स मिलती हैं। तो ऐसे लोगों को भी इग्नोर करना है और उनकी बातों को भी इग्नोर करना है। लेकिन अगर ऐसे लोगों से मिलना ज़रूरी ही है तो केवल उतना मतलब रखें जितना आपके वर्क के लिए ज़रूरी है। लेकिन फ्रेंड जो लोग निगेटिव हैं या जिनके अंदर इस तरह की निगेटिव वाइब्रेशंस हैं, तो इस new year में उनके लिए भी तो कुछ होना चाहिए ना, तो उसके लिए भी एक सॉल्यूशन है जो कि सबसे लास्ट में हम बात करेंगे इसके बारे में। तो इस new year में याद रखना कि negative peoples and negative vibration से हमें डिस्टेंस बना के रखनी है। एंड नंबर थर्ड है टाइम सेविंग। देखिए दुनिया में टाइम यानी समय से ज़्यादा बड़ी और कीमती चीज़ कुछ नहीं है, क्योंकि पैसा आप पूरी लाइफ में कभी भी कमा सकते हैं, लेकिन बीता हुआ समय ये आप वापस नहीं ला सकते। तो जहाँ तक पॉसिबल हो अपना टाइम सेव करें और उस टाइम को आपको लगाना है अपनी लाइफ से जुड़ी किसी मेन वर्क में, चाहे वो आपकी स्टडी हो, स्पोर्ट्स हो या और कोई वर्क और कोई टैलेंट जो आप अपनी लाइफ में करना चाहते हैं या बनना चाहते हैं। तो अगर पॉइंट नंबर फाइव एंड फोर को भी आप अच्छे से फॉलो कर लेते हैं तो आपका काफ़ी सारा टाइम तो वैसे ही बच जाएगा और बाकी आप अपनी डेली लाइफ रूटीन को चेक कर सकते हैं कि कहाँ कहाँ आपका टाइम वेस्ट हो रहा है। तो इस new year में याद रखें कि डेली लाइफ में हमें अपने टाइम को बचा कर चलना है और उस टाइम को लगाना है अपने मेन वर्क में। एंड इसके बाद नंबर टू फाइनेंशियल सेविंग या मनी सेविंग। देखिए मनी सेविंग की जब हम बात करते हैं तो उसका मतलब ये नहीं कि हमें पैसा एक्सेसिवली कंट्रोल करना है, बल्कि मीनिंग ये कि उसे यूज़ करना है उतना जितने से अपनी ज़रूरत पूरी हो जाए और साथ ही अपने लेवल के कुछ शौक भी पूरे हो जाए। देखिए लेवल की बात करना ज़रूरी है क्योंकि लेवल अगर हमारा कम है और शौक हमारे हाई हैं तो प्रॉब्लम हो जाएगी। तो या तो हमारे जो इंटरेस्ट हैं, डिज़ायर्स हैं वो हमारे लेवल के अकॉर्डिंग हो, या एक तरीका यह है कि पहले हम अपना लेवल बढ़ा लें और फिर जो हमारे हाई लेवल के शौक हैं, इंटरेस्ट हैं, डिज़ायर्स हैं, उन्हें भी हम फुलफिल करें। तो इस new year में याद रखें कि टाइम के साथ साथ हमें अपनी मनी को भी सेव करके चलना है और उसे लगाना है अपने सभी ज़रूरी वर्क्स पर। एंड इन फाइव resolutions में नंबर वन पर है हेल्थ यानी स्वास्थ्य। देखिए जान है तो जहान है, अगर हेल्थ आपकी सही नहीं है तो चाहे आपके आसपास सुख सुविधाओं का अंबार लगा हुआ हो, आप कभी भी उसका आनंद नहीं उठा पाएंगे। तो हेल्थ को अपनी प्रायोरिटी में रखें और इसे बेटर समझने के लिए हम इसे चार छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। तो इसमें नंबर वन है स्लीपिंग पैटर्न। देखिए जिस तरह की लाइफ स्टाइल आजकल हमारी हो चुकी है तो पता ही नहीं चलता रात में कब हमें ग्यारह, बारह, एक या दो तक बज जाते हैं। तो हेल्दी लाइफ अगर हमें जीनी है तो स्लीपिंग पैटर्न को थोड़ा सही करना होगा और कोशिश करने की मैक्सिमम दस ग्यारह बजे तक बेड पर चले ही जाए। सेकंड पार्ट है fast food, that is burger, pizza, momo, पानी आ गया होगा मुंह में। बट अगर आप इसका एक्सेसिव कंजप्शन कर रहे हैं तो हेल्दी लाइफ के लिए इस पर थोड़ा कंट्रोल तो करना ही होगा। एंड अगर आप इसे डेली कंज्यूम करते हैं तो आप इसे घटाकर one time in two days या one time in three days से स्टार्ट कर सकते हैं और फिर जितना भी आप इसे कंट्रोल कर सकें। एंड थर्ड पार्ट है हेल्दी डाइट। तो हेल्दी रहने के लिए आपको हेल्दी डाइट तो लेनी पड़ेगी। एंड हेल्दी डाइट से मीनिंग ऐसी डाइट्स है जिसमें minerals, protein, vitamin sufficient amount में है, तो वो सारी चीज़ें आप नेट से सर्च कर सकते हैं बहुत सारी चीज़ें वहाँ पर आपको मिल जाएंगी। एंड इसी resolution का last but most important part है मेडिटेशन। तो डॉक्टर्स हो या साइंटिस्ट, सभी से आपने मेडिटेशन की इंपॉर्टेंस के बारे में सुना होगा। और एक स्टडी भी हुई थी Oregon State University's College of Business में, जहाँ ये पाया गया था कि 10 मिनट्स का जो मेडिटेशन है वो इक्वल होता है 44 यानी 44 मिनट की स्लीप के बराबर, जो पूरी तरह से आपको फ्रेश कर देता है। तो इसे अपने डेली रूटीन में शामिल कीजिए। एंड यही वो सॉल्यूशन भी है जो resolution नंबर 4 यानी इग्नोरेंस में हमने बात की थी, ऐसे पर्सन्स के लिए जो नेगेटिव वाइब्रेशंस के विक्टिम है, क्योंकि मेडिटेशन यानी ध्यान हमें एक अपॉर्चुनिटी देता है कि हम अपने अंदर झांक सकें, खुद को देख सकें, समझ सकें और अपना ट्रांसफॉर्मेशन कर सकें from animal human to human and then from human to the divine human. So इस new year में आपको अपनी हेल्थ को प्रायोरिटी पर लेना है और इसका विशेष ध्यान रखना है। And at last one but very important thing कि अगर आप सक्षम हैं physically, mentally and specially economically, that is financially अगर आप सक्षम हैं तो इस new year में अगर थोड़ा सोशल सर्विस भी कर सकें, नीडी पर्सन को कुछ दे सकें, तो आप वास्तविक रूप में एक सुखी, संतुष्ट और आनंदित जीवन का अनुभव कर पाएंगे। सो फ्रेंड्स, ये थे हमारे 5 resolutions not only for this year but also for the next coming years. And if you really feel benefited with this video then please like the video, share the video to your friends and relatives, subscribe the channel at no cost, and also don't forget to press the notification bell. So meet you in the next useful video. Till then, take care, goodbye, thank you very much.